Season five episode two start होता है। Saul के जो भी क्लाइंट्स होते हैं, जो उससे फ़ोन बाय करते थे, अब उन्हें पता है कि उनके पास अब एक अच्छा लॉयर है तो पूरी सिटी में बहुत ही दंगा मचा रहे होते हैं। Saul को भी पता होता है कि ट्रबल में आने वाले हैं, इसीलिए उसने उन सबको नंबर दिया होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Nacho अपने घर पर होता है, सोया हुआ होता है। वह उसे एक गस के आदमी उठवा लेते हैं। उसे फिर वो गाड़ी में बैठाते हैं और लेकर जाते हैं। उस गाड़ी में फिर गस बैठ जाता है। उन्हें Nacho को उसके फादर के पास लाया हुआ होता है। कार से एक आदमी उतरता है और उसके फादर के पास हो जाता है। उसके फादर को वो मार देगा, ऐसे वो उसे बोल रहे होते हैं। फिर गस Nacho से बोलता है कि लालो बहुत ही ट्रबल क्रिएट कर रहा है, तुम्हें उस पर ट्वेंटी फोर आवर्स नज़र रखनी है। वो जो भी कुछ करे, जो भी प्लान करे, वो तुम्हें बताना है। Nacho बोलता है कि मुझे वो कुछ भी ज़्यादा नहीं बताता, सिर्फ वो सिर्फ माइकल और उस कॉन्ट्रैक्टर के बारे में बोलता रहता है। गस उसे बोलता है कि वो तुम्हें ट्रस्ट करे, ऐसा तुम्हें कुछ करना है। Nacho अब समझ गया है तो उस आदमी को उसके फादर के यहाँ से वो निकाल लेते हैं। सुबह होती है और Kim अपने काम पर जाने वाली होती है। Saul अपने स्वेट शर्ट में उसकी गाड़ी में बैठ जाता है। उसे बोलता है सिर्फ पाँच मिनट में तुम्हारा टाइम लूंगा। वो उसे कहीं लेकर जाता है, उसे एक घर में लेकर आता है। ये बहुत ही बड़ा घर होता है और उसे बोलता है कि हमें एक घर बाय करना चाहिए। Kim उसे बोलती है कि कभी ना कभी हम तो ऐसा घर लेने ही वाले हैं। वो घर की पूरी विजन उसे बता रहा होता है। Kim फिर उसे बोलती है कि जैसे तुमने कल कोर्ट रूम में मेरे क्लाइंट को मैनिपुलेट किया है, वैसा तुम्हें कभी भी नहीं करना है। वो पूरा घर देखते हैं और बहुत ही हैप्पी होते हैं। जब वो बाथरूम में आते हैं तो Kim शावर भी ऑन कर देती है। Saul को वो पूरा गीला कर देती है। लालो सालामांका से मिलने आता है। लालो को बहुत ही शक हो रहा होता है कि गस कर क्या रहा है। वो अभी भी फिगर आउट नहीं कर पाता कि चल क्या रहा होता है। वो सालामांका से बोलता है गस जब तक पैसे कमा रहा है तब तक हम उसे हाथ भी नहीं लगा सकते। Mike अपने घर पर होता है, उसकी डॉटर इन लॉ उसे कॉल करती है और काइली को देखने के लिए बोलती है। उनका जो ट्री हाउस होता है काइली और वो अब बनाने वाले होते हैं। वो जब बना रहे होते हैं तो काइली अपने फादर के बारे में क्वेश्चन पूछने लग जाती है। वो बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रही होती है तो Mike डिस्टर्ब हो जाता है और काइली पर वो चिढ़ जाता है। काइली रोते रोते घर में चली जाती है। जब रात होती है और उसकी डॉटर इन लॉ आती है तो Mike उसे बोलता है कि उसने खाना भी नहीं खाया और वो अपने रूम में ही है। वो कुछ भी उसे नहीं बताता और वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है इस सालामांका जो जो नेटवर्क होता है जहाँ वो ड्रग्स सेल करते हैं, तो उसमें से एक घर होता है। उस घर में से वो ड्रग्स सेल करते हैं, वो एक पाइप के थ्रू ड्रग्स नीचे भेजते हैं। वहाँ कुछ लड़के आते हैं और ड्रग्स मांगते हैं, उन्हें पैसे भी दे देते हैं, पर उस पाइप से वो ड्रग्स नीचे नहीं आते। वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे होते हैं तो जो डीलर होता है वो Nacho को वगैरह कॉल कर देता है। Nacho के साथ क्रेजी एट भी होता है। फिर सब लालो, Nacho, क्रेजी एट सब वहाँ स्पॉट पर आ जाते हैं। क्रेजी एट वो ड्रग उस पाइप से निकालने की कोशिश करता है पर वो निकाले नहीं जाते। वहाँ पुलिस की पेट्रोल चल रही होती है तो पुलिस पुल ओवर कर लेती है। सब वहाँ से भाग जाते हैं और Nacho सीढ़ी पर होता है तो वो वहीं रुक जाता है। पुलिस फिर Nacho से पूछती है कि तुम ये क्या कर रहे हो। Nacho बोलता है कि यहाँ ब्लॉकेज हो गया है और मैं ये ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ।
Nacho फिर उस पाइप को मारता है और वहाँ से ड्रग्स निकल आते हैं। ये सब लालो और नाचो दोनों गाड़ी में से देख रहे होते हैं। वो जो ड्रग डीलर होते हैं वो भी उस गाड़ी में बैठे हुए होते हैं। वो लालो को बताते हैं या वहाँ हमारा बहुत सारा माल है। वहाँ पुलिस आ चुकी होती है और वो अब बस्ट करने वाले होते हैं। नाचो फिर गाड़ी से उतर जाता है। नाचो फिर नेबर की बिल्डिंग में से उस बिल्डिंग में कूद देता है जहाँ उसके ड्रग्स है। वो पीछे से उसमें घुस जाता है और सारे ड्रग्स निकाल लेता है। पुलिस वो दरवाज़ा तोड़ ही देती है पर वो खिड़की से बाहर आ जाता है। भाग के आकर वो फिर से गाड़ी में बैठ जाता है। सिर्फ ये सब अब उसे लालो का ट्रस्ट चाहिए इसलिए वो करता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Saul कोर्ट में होता है। हावर्ड भी उससे मिलता है। Saul बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस कर रहा है, ये देखकर हावर्ड को अच्छा लगता है। Saul भी उससे बोलता है कि फाइनेंशियली ये मेरा बेस्ट ईयर हो सकता है। Saul फिर हमें एडीए से डील करता हुआ दिखता है। वो उसे बोलता है कि मुझे सिर्फ बीस मिनट दो, बहुत सारी केस निपटा लूंगा। एडीए उससे बोलती है कि तुम्हारी अपॉइंटमेंट है तभी तुम आना। Saul बोलता है कि लोगों को जल्द से जल्द जस्टिस दे दो। एडीए बोलती है कि लोगों के लिए तुम ये सब नहीं कर रहे हो, तुम्हें ज़्यादा पैसे मिले इसीलिए तुम ज़्यादा क्लाइंट जल्द से जल्द निपटाना चाहते हो। फिर वो वहाँ से चली जाती है। अब क्रेजी एट जेल में है तो ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर लालो नाचो से पूछ रहा होता है क्या क्रेजी एट पहले जेल में था? नाचो बोलता है कि इससे पहले वो कभी भी जेल में नहीं गया है। नाचो को लगता है कि अब उसे क्रेजी एट को मारना है, पर लालो बोलता है कि मेरे पास उसके लिए और एक प्लान है। थोड़ी देर बाद फिर से एडीए लिफ्ट में जा रही होती है तो Saul भी वहाँ घुस जाता है। वो लिफ्ट अचानक बंद हो जाती है और हमें पता है कि Saul ने ये करवाया है। अब दो अब वो दोनों बहुत टाइम तक उसी लिफ्ट में होने वाले होते हैं। फिर Saul और वो अपनी जो अपॉइंटमेंट होती है वो यही खत्म कर लेते हैं। Saul उसकी डील जल्द से जल्द मान लेता है। लिफ्ट से बाहर निकलकर जिस आदमी ने उसे हेल्प की होती है उसे पैसे दे देता है। जब Saul कोर्ट से निकलता है तो नाचो उसे अपनी गाड़ी में बैठने के लिए बोलता है। ये एपिसोड खत्म हो जाता है।